ये घटना कोई अनायास नहीं हुआ है, अचानक कहते कहते कह दिया गया ऐसा नहीं हुआ है। एक सेमिनार में, जिस सेमिनार में जो उसकी, जिसके कारण, जिनके बयान के कारण ये विवाद हुई है, उन्होंने एक सेमिनार में उदयनिधि ने उसको बोला है और उससे मुंबई की उनकी अभी इंडिया अलायंस की मीटिंग हुई है, Ghamandiya समूह की मीटिंग हुई है। उस कन्वेंशन में उन्होंने कन्वेनर तय नहीं कर पाया, नेता तय नहीं कर पाए, लेकिन नीति तय कर दिए। नीति उन्होंने तय किया सनातन को नीचा करना। इसलिए कभी उदयनिधि, कभी कार्ति चिदम्बरम, कभी प्रियांक खड़गे, कभी बिहार की शिक्षा मंत्री नीतीश जी के शिक्षा मंत्री, कभी युवराज अखिलेश यादव जी के प्रमुख नेता स्वामी प्रसाद मौर्य जी, कभी केजरीवाल जी के नेता गौतम जी, ये सब एक योजना के तहत अलग-अलग समय में इस काम पे लग गए हैं। और अभी-अभी तो Congress पार्टी की प्रमुख नेता वेणुगोपाल जी का बयान मैं अभी आज से देख रहा था। उन्होंने सारा हद को पार किया। जब आप लोगों ने उनको पूछा कि इसमें Congress पार्टी की टिप्पणी क्या है, उन्होंने उसमें कहा कि Congress पार्टी सर्वधर्म समभाव पे विश्वास रखती है, Congress पार्टी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को सम्मान करती है। हमें, हम पूछना चाहते हैं कि क्या Sanatan Dharma को गाली देना, हिंदू धर्म को गाली देना Congress पार्टी की नीति बनी हुई है? ये Ghamandiya गठबंधन की नीति बनी हुई है। भारत में जन्म हुआ सभी पंथ संप्रदाय, सभी उपासना पद्धति, सभी मत सनातन की अंश है।